जय हिंद। एक बात पर आपको गौर करना होगा कि एक अभी महारत्न कंपनी से वैकेंसी आई है, इसका नाम है central coalfield limited. Vacancy तो आई है, ये बात हम मानते हैं, लगातार वैकेंसी भी आ रही है पीएसयू से, लेकिन एक बात इसमें गौर करने वाली बात है कि 30 मार्च को ये वैकेंसी आई है, अप्रैल मान लीजिए, अप्रैल फर्स्ट वीक से, और मई में इसका एग्जाम हो जाना है। आप समझ लीजिए कि मुश्किल से सवा महीना 1.5 महीना का टाइम पूरे पीरियड में ये रखा गया है और एग्जाम ले रही है। तो ये इस बात का सूचक है और हाल के दिनों में हम लगातार देखे हैं। अब ये बात आप कान खोल करके सुन भी लीजिए और इस पर आप गौर भी कीजिए कि पिछली बार जो वैकेंसी आई railway NTPC group D, जो भी कारण रहा, 3 साल के लगभग आपको समय मिला, और पहले जो भी वैकेंसी आती थी करीब 1.5 साल, 2 साल, 2.5 साल समय मिलता था ओवरऑल। लेकिन हाल के दिनों में जिस स्पीड में रेलवे भागी है और हाल के दिनों में अन्य एग्जाम्स में भी कई सारे स्टेट लेवल का भी देखेंगे कि वैकेंसी निकाली, 2 महीने के बाद एग्जाम हो गया, 3 महीने के बाद एग्जाम हो गया। तो ये स्पीड कहीं ना कहीं उन बच्चों को परेशानी पैदा कर सकती है जो हमेशा से अभी भी यही सोचते आ रहे हैं कि वैकेंसी आएगी तो तैयारी स्टार्ट करेंगे, वैकेंसी आएगी तो तैयारी स्टार्ट करेंगे। तो इस बात को आपको गांठ बांध लेना है और सीरियस होना है, क्योंकि अगर आप जनरल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं या जिस भी चीज़ की तैयारी करते हैं तो उसका बेसिक लेवल से पहले आप तैयार रहें और उसके बाद सेलेक्टिव जो एग्जाम में जिस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा उसके लिए लगातार प्रैक्टिस में बने रहें, लगातार टेस्ट वगैरह देते रहें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करते रहें। कहने का मतलब है कि पूरी तरीके से वैकेंसी के बिफोर आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा और लास्ट मोमेंट में जब वैकेंसी आएगी सिर्फ और सिर्फ आपको रिवीजन के लिए ही समय मिलेगा, दूसरा कुछ भी नहीं। ये इस बात का सूचक है, इस बात को ये चीज, ये वैकेंसी आपको संकेत दे रहा है, बी Alert, alert आप हो जाइए, नहीं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि कोई भी कंपटीशन आप बहुत आसान नहीं है। अगर एएलपी टेक्नीशियन की वैकेंसी दे देती है तो 50 लाख बच्चे फॉर्म भरेंगे। ग्रुप डी की वैकेंसी अब आती है, पिछला बार 1,19,000 वैकेंसी, 1 करोड़ 19 लाख बच्चे फॉर्म भरे थे, इस बार 1.25 करोड़, 1 करोड़ 30 लाख से ज्यादा बच्चे रहेंगे। तो जब कंपटीशन इतना ज्यादा टफ हो रहा है, और रेलवे जेई की भी वैकेंसी आनी है, एसएससी जेई आनी है, जब कंपटीशन इतना ज्यादा टफ होना है तो अपने को उस लायक बना के रखना होगा। अगर आप चाहते हैं कि इतने भीड़ में एक सीट आपको चाहिए तो। और दूसरा ये भी बातें हैं कि जो भी बच्चे ईमानदारी पूर्वक लगे हुए हैं, देर जरूर हुआ है लेकिन उसका सिलेक्शन निश्चित रूप से हुआ है, लेकिन प्रयास में ईमानदारी होनी चाहिए, मेहनत में ईमानदारी होनी चाहिए। तो इस वैकेंसी के बारे में हम वीडियो बनाना चाह रहे थे जो अभी अभी बन रहा है। तो इस वैकेंसी के बारे में आज इंजीनियर आशीष सर हैं इलेक्ट्रिकल, तो सर इस वैकेंसी के बारे में डिटेल बना देंगे, बताएंगे अभी, और हो सकता है कि ये चीज़ आपको बहुत फ़ायदा पहुंचा दे। सर।
जी बहुत बहुत धन्यवाद सर। निश्चित रूप से साथियों आप देख रहे हैं कि समय का बैलेंस बनाना बहुत आवश्यक है, ठीक है। और अगर टाइम आपकी मैनेजमेंट सही नहीं है और आप तैयारी लेट से शुरू करते हैं तो आप परेशानी के शिकार होंगे। तो ये सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की वैकेंसी है और निश्चित रूप से याद रखिए हमारी जो सेंट्रल कोलफील्ड की वैकेंसी है इसी को पहले हम कहते थे कोल इंडिया लिमिटेड CIL, ठीक है। और ये 19 तारीख तक आपका फॉर्म भरने का लास्ट डेट है। यहाँ पर जरा देख लें, हमारा जो माइनिंग सरदार है उसका पेमेंट 31,852, 31,852 आपका मंथली पेमेंट है और इसमें 77 पोस्ट हैं टोटल। लेकिन ये ध्यान रखिएगा ये वैकेंसी OBC के छात्रों के लिए है जो OBC non creamy layer हैं, जिनके पास भी OBC non creamy layer का सर्टिफिकेट होगा वही बच्चे योग्य हैं। साथ ही SC और ST के छात्रों के लिए वैकेंसी है, ठीक है। फिर आपका देखिए इलेक्ट्रीशियन में टेक्नीशियन का पद है, निश्चित रूप से 94 टोटल पद हैं, जिसमें 3 OBC का है, 29 SC ST का है और 94 आपका क्या है ST का, टोटल 126 है यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन का पद, ठीक है। अब फिर जाकर के आपका डिप्टी सर्वेयर उसका 20 पद है और फिर यहाँ पर आई असिस्टेंट फोरमैन इलेक्ट्रिकल, तो ये जो फोरमैन का पद है वो भी इलेक्ट्रिकल का है, तो इलेक्ट्रिकल वालों के लिए 107, 126, ये टोटल हमारे इतने पद हैं। अब आपको मैं बता दूं एज के बारे में, तो हमारा एज 18 से 33 किसके लिए होता है? ये होता है आपका साहब OBC के छात्रों के लिए। 18 से 35 होता है किसके लिए? SC ST दोनों कैटेगरी के छात्रों के लिए। माइनिंग सरदार की जहां बात करें तो माइनिंग सरदार के लिए मैट्रिक होना जरूरी है, लेकिन इसके लिए एक नई बातें हैं। आपको कम से कम क्या चाहिए, तो आपको एक कोयला खान अधिनियम 2017 के आधार पर आपको एक प्रमाण पत्र चाहिए, माइनिंग का एक लाइसेंस चाहिए, वो अगर आपके पास है तभी आप योग्य हैं। यानी अल्टीमेटली हर कोई 10th का छात्र नहीं भर पाएगा, जिसके पास माइनिंग के काम करने का लाइसेंस होगा वही छात्र इसको भर पाएगा। लेकिन हम विशेष रूप से इलेक्ट्रीशियन पर जब आते हैं तो इलेक्ट्रीशियन में किसी भी मार्क्स के परसेंटेज से आपने ITI किया है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से तो आप योग्य हैं। लेकिन आपको यहां भी एक कंफ्यूजन है, यहां भी एक क्वेरी आती है, वो क्या है? LT permit चाहिए इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल का, 440 से 450 वोल्ट पर काम करने का, यानी आपको लाइसेंस चाहिए साहब, LT line पे काम करने का लाइसेंस चाहिए, ठीक है। और ये लाइसेंस बहुत ही बड़ा सवाल है, नॉर्मल बच्चे ये बनाकर रखते नहीं हैं, तो ये लाइसेंस आपको बनाना पड़ेगा। कहाँ से बनेगा? ये आपको विकास भवन से बनेगा, आपके अपने ज़िले में। इस बात तो चलिए ठीक है, आप अगर नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं, लेकिन आप अपने विकास भवन से, यानी अपने जिले के जो जिला कार्यपालक पदाधिकारी, जिला कार्यपालक अभियंता होते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर होते हैं, उनके कार्यालय से ये लाइसेंस आपको निर्गत किया जाता है। इसके लिए ITI के बाद कम से कम 2 साल का कार्य अनुभव किसी राजपत्रित या फिर किसी रजिस्टर्ड कंपनी में काम करने का होना चाहिए। आप फॉर्म भरेंगे, अप्लाई करेंगे, आपका एग्जाम होगा, टेस्ट होगा, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस बनती है ठीक उसी हिसाब से ये बनती है, तो वैसे आपको बनवाना पड़ेगा। तो जिन भी बच्चों के पास ये लाइसेंस होगा वो निश्चित रूप से यहाँ योग्य हैं और वो इस फॉर्म को भर सकते हैं।
ठीक है। उसके बाद असिस्टेंट फोरमैन में भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से, और साथ ही साथ आपको क्या होना चाहिए, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, हमें इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। आपको इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा होना चाहिए, फोरमैन के लिए डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल, ठीक है। फोरमैन के लिए क्या है साहब, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल जरूरी है। तो आपका इसके लिए जो मैंने अभी कहा था कि हमारी टोटल, आप यदि देखें ध्यान से, तो डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल के लिए कितने पद हमारे पास हो गए, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल के लिए 107 पद हो गए, ये है डिप्लोमा के लिए, ठीक है। और ये पद है आपका आईटीआई के लिए। तो आईटीआई वालों को लाइसेंस चाहिए और डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल से होना जरूरी है, then वह छात्र बिल्कुल योग्य होता है इस वैकेंसी को भरने के लिए, ठीक है। अब हम योग्यता अगर बात करें चयन प्रक्रिया की, तो चयन प्रक्रिया होगी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, और इस कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में जो पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा साथियों आपको सिर्फ टेक्निकल क्वेश्चन, ठीक है, और वो भी कितना, 100। तो अगर हम विशेष रूप से बात करते हैं हमारे आईटीआई के मित्रों के लिए, तो 100 मार्क्स का सिर्फ टेक्निकल क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा, निगेटिव मार्किंग भी इसमें है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और यह टेस्ट कहां पर होगा, यह टेस्ट होगा आपको रांची में, जमशेदपुर में, धनबाद में, हजारीबाग में, यही 4 जगह पर यह टेस्ट होगा, जो कि हमारी सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की जो सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वो आपके झारखंड में ही। आप जानते हैं झारखंड को हम क्या कहते हैं, कोयले का हीरा कहा जाता है, that means diamond of coal के नाम से वो जाना जाता है। बिहार का ही वो एक भाग था, आप सब जानते हैं, हमारा भाई हमसे अलग हो गया, ठीक है। लेकिन फिर भी साथियों ध्यान रखिएगा, ये आपकी क्या है, मेरिट बेस्ड एग्जामिनेशंस हैं, उसके आधार पर आपकी नियुक्ति होनी है। और यहाँ का जॉब एक अपने आप में ज़बरदस्त जॉब होता है, सैलरी भी बढ़िया ही है, ठीक है साहब, सैलरी में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब हम अगर देखें जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है कि वैकेंसियाँ आती हैं चली जाती हैं, हम तो बैठे नहीं रह गए, इस बात को लेकर भी हमें केयर करना है। तो आपको जैसा कि सर ने भी बताया था, 30 तारीख से लेकर के 4 मई के बीच में, 30 अप्रैल से 4 मई के बीच में आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। 5 मई को आपका एग्जाम होना है, CBT 1 होना है, यानी एक ही एग्जाम है इसमें, सिर्फ आपका पहला टेस्ट है। और उसके बाद 29 तारीख को आपका रिजल्ट पब्लिश हो जाएगा मई में, और 19 अप्रैल तक आप फॉर्म भर सकते हैं। तो जिनके पास भी योग्य सारी डॉक्यूमेंट्स होंगी वो सारे छात्र अप्लाई कर दीजिए, समय अब कम बचा है और जम के तैयारी कीजिए। आईटीआई के छात्रों को कंप्लीट क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो पूरा मेरा इलेक्ट्रीशियन का सिलेबस है वहां से, ठीक है, जो कि आपका इलेक्ट्रिकल मशीन है, आपका पावर सिस्टम है, पावर ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन है, आपका इल्यूमिनेशन चैप्टर है, आपकी सेफ्टी हेल्थ है, हैंड टूल्स है, ठीक है, उसके बाद मेजरमेंट है, आपकी अंडरग्राउंड केबल है साथियों, उसके बाद अर्थिंग है, वायरिंग है, वायरिंग से संबंधित एसेसरीज हैं, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो आपका जितना भी मशीन, खास करके मशीन से भी आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। आपका इंडक्शन मोटर है, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर है, आपकी टोटल की टोटल हमारे जो सिलेबस है उस पूरे सिलेबस से आपको टेक्निकल क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आप जी जान से पढ़िए, मेहनत कीजिए, बाकी हमसे जितना सपोर्ट होगा हम आपके साथ सदैव खड़े हैं, ठीक है। और हमारी ALP की एक नई टेस्ट आ गई है जो एवरी सैटरडे को चलती है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में, तो आप ऐप के माध्यम से उसे ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी के उज्जवल भविष्य की शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूँ।